सब्सक्राइब कीजिए साइबोटेक एजुकेशन ग्रूप चैनल को और बेल आइकन को दबाईए ताके आप कंप्यूटर एजुकेशन से रिलेटेड सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें हेलो फ्रेंड्स साइबोटेक एजुकेशन ग्रूप में आप लोगों का फिर से एक बार सौगत है पिछला वीडियो मैंने सिक्वेल पर डाला था सिक्वेल का पार्ट बन जिसमें मैंने बताया था कि कैसे आप और एकल को ओपेन करते हैं और कैसे और एकल के डेटाबस से कने क्हों के जरिये insert करते हैं records को और कैसे select करते हैं हालांकि took command का बहुत छोटा सा मैंने परीचे दिया था कमिट का क्या यूज है रॉल्बैक का क्या इस्तमाल है और अपडेट कैसे करते हैं आज उसी वीडियो को कंटिन्यू करते हुए पार्ट टु मैं बना रहा हूं आप लोगों के सामने ध्यान दीजेगा जिन लोगों ने पहला वीडियो नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में DBMS लिंक पे क्लिक करके वह पहला वीडियो देख सकते हैं और जब भी वीडियो देखने बैठे हैं कॉपी कलम लेके बैठे हैं ताकि कुछ-कुछ इंपोर्टन चीजे नोट कर सकें देखिए यहां मैंने लिखा कनेक्ट और इंटर किया यूज हुआ हमने इचलत मा नेचले बार हमने बनाया था सेलेक्ट कमांड के जरीए से मैं देख रहा हूँ सेलेक्ट टास्टिक फ्रम स्टूडेंट इंप्र आह कि यह सारी चीज़त हुत ही Olay तो अभी मैं एक command इस्तेमाल करता हूँ या अभी ऐसा करता हूँ मैं फिर से चाह रहा हूँ कि मैं create करूँ एक table create table students जिसमें मैं roll जो की number type होगा ये डाल दूँ width पांच बहुत है suppose comma और क्या चाहिए आपको name column add करना है तो name suppose worker to ऐसा कुछ मैंने डाल दिया ठीक है और यहाँ पे suppose address देखे मैं समझाना ये चाह रहा हूँ कि अगर जो जिस नाम से पहले से table बना हुआ है अगर आप उसी नाम से दुबारा बनाते हैं तो क्या होता है यहाँ message देता है कि इस नाम का table पहले से मौजूद है यहाँ देखे error दे रहा है यहाँ indicate कर रहा है कि यहाँ पे गलती है और यहाँ message में दे रहा है name is already used by an existing object कोई object इस नाम से है ठीक है तो आप अगर जो नाम जिस नाम से आप table बना रहे है अगर आपको यह लगता है कि उस नाम से table पहले से होनी की संभावना है और आप उस table को उतना importance नहीं देते हैं आप चाहते हैं कि चलो अगर है भी तो मिट जाए तो उस लिए उस वक्त आप क्या करते हैं कि लिखते है create और replace यहां दी जगा create के साथ और replace हर जगह पर इस्तमाल होता है जहां भी create है ऐसा लिखने से यह होगी बात कि आप यहां रॉल नंबर सपोज तीन आपने दिया कॉमा नेम वार्कर टू और आप यहां डालते हैं ट्वेंटी कॉमा विट तो अपने हिसाब से डालने की चीज़ है वार्कर टू थर्टी ऐसा आप डालके देखिए अब एर्र नहीं होगा कि अभी क्रियेट और रिपलेट टेबल यहां पर देखे मैंने टेबल कीवर्ड छोड दिया था यह प्राब्लम रॉल नंबर तीन नेम वार्कर टू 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 कॉमा अड्रेस वार्कर टू थर्टी ओके यह जो है रिपलेस नहीं कर रहा है तो मैं क्या करता हूँ कि इसको ड्रॉप कर दता हूँ ड्रॉप टेबल स्टू इस कमांड से आप किसी एक्जिस्टिंग टेबल को मिटा सकते हैं यह देखिए आपका मिट गया टेबल अब आप देखें सेलेक्ट एस्टिक फ्रॉम स्टूडेंट्स तो आप पाएंगे कि इस नाम का ना तो टेबल है और नहीं व्यू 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 क्या चीज़ा मैं बताऊंगा आगे अब आप यह यह टेबल कमांड इस्तमाल करते हैं क्रियेट टेबल स्टूडेंट्स ओके ऐसा आप जैसी लिखते हैं टेबल आपका बन गया आप डिस्क्राइब से स्टूडेंट्स कर लेते हैं ताकि उसका स्ट्रक्चर आपके सामने आ जाए अब आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया था इंसर्ट इंटू कमांड के बारे में इंटू स्टूडेंट्स वैल्यूज जैसे रॉल नंबर आप बन डालते हैं नेम एबी सीडी डालते हैं एड्रेस जो है वह आप डाल देते हैं नवादा ऐसा कुछ यह देखिए आपका आप सेलेक्ट स्टूडेंट्स करेंगे तो यह एक रिकॉर्ड आपका होल जो है वह नुमेरिक-टाइप है आप यहां एंपर्शन वन लगातिजीए तो टैशन और यहां पर आप एंपर्शन टू लगा दिजी सowel Xing की वो character type है और character type में always amperson लगेगा ठीक है 123 ऐसा नहीं कि 1 दो बार लिख दिया तू तीन बार लिख दिया ऐसा नहीं पारामीटर 1 पारामीटर 2 पारामीटर 3 यह प्लेस होल्डर के तरह काम कर रहा है ऐसा लिखने से अब क्या होगा कि यह पहले पारामीटर 1 का वैलू मांग रहा है तो मैंने रॉल नंबर 2 डाल दिया अब यहां सपोज नेम में मैंने सचिन डाल दिया और एड्रस मैंने मूंबई डाल दिया अब यह आपका एक रो बन गया अब आप इसी कमांड को जो अभी अबने इच्ज्द किया है आपको execute कराना है तो पूरा आपको फिरसे लिखने की जर्वरत नहीं है से यह इस तरह से यह पूरा कोई जर्वरत नहीं है आप क्या करेंगे आपको सिर्फ forward slash दे एक skt करना है last executed command forward slash के बाद inter दाने से खुद से एक्जिक्यूट हो जाता है आप यहां सेवन डालते हैं यहां पे आप धोनी डालते हैं और यहां पे आप डाल देते हैं राची फिर से फॉर्वर्वर्ड स्लैश आप यहां पे रॉल नमबर तीन डालते हैं आप यहां पर कोहली डालते हैं और आप यहां पर दिल देल ही डालते हैं, समझे इस बात को, फिर यहां पर आप forward slash roll no.4 शिखर देल ही, ऐसा कुछ आप डालते हैं, देख लिए आपका सारा रेकॉर्ड यहां पर आ गया, select as to from students आ गया, तो यह तो हो गया insert command का जो पहला syntax है, जिसमें आप जितना भी column है, सब में आप value डालना है, और वो भी जिस order में, जिस sequence में आपने बनाया है, उसी sequence में अगर आप चाते हैं कि सिर्फ roll name में हम डालें, तो आपको क्या लिखना होगा, आप लिखेंगे insert into students और यहाँ पर आपको column, जिस column में आप डालना चाहरा है value, रॉल और नम में मैं जालना चाहरा हूँ, values और यहाँ भी मैं वही काम करता हूँ, amperson 1, रॉल के लिए, चुकि नहीं मेरिक है, without any quotation, और नेम के लिए, amperson 2, quotation के अंदर चुकी यह character type है, अब आप ऐसा लिखते हैं, तो roll number आप डाल देते हैं, 10, ठीक है, आप डाल देते हैं, यहाँ पे कुछ भी, ABCD, ABCDE, हो गया, फिर आप forward slash, roll number 23, कुछ भी, QWERT, roll number 17, X, Y, Z, अब आप देखेंगे, कि select asterisk from, हमने जब students, अब हम करेंगे, तो आप पाएंगे, कि दोनों command से executed, चीज आपके सामने है, लेकिन इसमें अभी address में कुछ भी नहीं है, आप इससे पहले कि आपका data खतम हो जाए, आप commit कर लिजे, ताकि rollback का भी effect नहीं पड़े, गल address में, insert करें, तो insert into students, roll, और किस column में चाहिए, address में चाहिए, कौन-कौन सा value चाहिए, यह देखिया, आप person 1, चुकि roll numeric है, इसलिए without any quotation, और address चुकि character type है, इसलिए with quotation, अब ध्यान दीजेगा, कि यह roll और address में जाएगा, roll number 34, address, suppose पटना, roll number 13, address गया, roll number 18, address नवादा, अब आप commit कर लेता हूँ, पहले मैं, अब आप देखते हैं, जब आप select a stick from students करते हैं, तो आप पाएंगे कि यह सारा record आपके सामने आ गया, अब मैं ऐसा करता हूँ, कि कुछ records डालता हूँ, जिसमें roll को मैं blank छोड़ दे रहा हूँ, name और address मै कुछे क्या करना होगा, insert into students, और यहाँ पे आपको डालना है name में, और address में, कौन-कौन सा value, तो name, character type है, amperson 1, ठीक है, और single quotation में address भी, चुकी character type है, इसलिए, amperson 2, अब आप यहाँ डालते है, element o, name है यह, पटना, kjhg, गया, ghyty, नवादा, commit कर लेता हूँ, मैं, ताकि record destroy नहीं हो सके, और select aster from students मैं करूँगा, देखिए आपके सामने ऐसा record आ गया, यहाँ पे भी देखिए यह, मैं आगे discuss करूँगा, अभी, देखिए कितना record, एक साथ दिख रहा है, एक बल्क में, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, 11, मैं बताऊंगा, आगे की वीडियो में कि आप चाहें, तो एक साथ अभी 11 बाई default यह record एक साथ डिस्प्ले कर रहा है, एक bucket में, एक cycle में, बाकी को फिर दूसरे cycle में कर रहा है, इसलिए बीच में dot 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 आ रहा है तो कैसे इससे आप निप्टेंगे, आज का जो वीडियो है, यह अभी तक जो मैंने बताया, यह पिछले वीडियो में मैं discuss कर चुका था, और अब बहुत ध्यान से आप लोग लास्ट टक वीडियो देखेंगे, क्योंकि आगी की चीज़ जो मैं बताने जा रहा हूं, वो most का definition language में आता है, data manipulation language में बहुत सारा कमांड से दूसरा टाइप है, जैसे select है, insert है, update है, drop है, etc, alter है, बहुत सारी कमांड है, और data DCL, data control language जिसमें आपका grant है, create user है, drop user है, revoke है, commit है, rollback है, save point है, तो यह सारी चीज़े जैसे से मैं वीडियो बनाऊंगा, एक कमांड को मैं discuss करता चलूँगा, तो आज मैं select कमांड के उपर focus कर रहा हूं, देखिए, अभी मैंने screen clear कर दिया, आप चाहते हैं, कि वैसे records को दिखाओ, students नाम के table में से, जिसका roll जो है, roll क्या है, roll is null, जिसका roll नहीं है, null है, roll में कुछ भी नहीं डाला हुआ, तो ऐसा तीन record मिला, कोई बात नहीं, select asterisk from students where roll is not null, जहां roll का value null नहीं है, तो ग्यारह record ऐसा मिला, ऐसा नहीं कि अभी ये चीज़ आप सिर्फ निमेरिक के साथ इस्तमाल कर सकते हैं, देखिए, select asterisk from students, आप लिखते हैं, where name is null, जहां नाम null है, नाम तीन record में null है, आप लिखते हैं, select asterisk from students, where name is not null, जहां नाम null नहीं है, students में, यह spelling mistake यहां हो गया, students, यह देखिए, जिसका नाम null नहीं है, सारा नाम है, बाकी null हो, भी सकता और नहीं हो सकता, लेकिन name null नहीं है, देख लिए, उसी तरह से आप इसी को execute कराते हैं, select asterisk from students, where address is null, जहां address null है, semicolon, और इसी डंग से, select asterisk from students, where address is not null, जहां पर null नहीं है, बाकी बचा हुआ column, name roll null है, या नहीं है, उसे कोई फरक नहीं पढ़ता है, address लेकिन null नहीं है, तो यह null या not null, आप numeric में भी लगा सकते हैं, character में भी लगा सकते हैं, अधर data type में भी लगा सकते हैं, लेकिन, अब ध्यान दीजे, यह सब variation में बता रहा हूँ, select command का, आपको लिखना है, select asterisk from students, where, roll is greater than equal to 1, and roll is less than equal to 10, ऐसा आप लिख सकते हैं, where command के बाद आप condition दे सकते हैं, अगर आप सिर्फ चाहते हैं कि greater than equal to 10 दीखे, आप ऐसा भी लिख सकते हैं, आप चाहते हैं, less than, greater than 10 दीखे, equal हटा दीजिए, आप चाहते हैं, less than 10 दीखे या less than 11 दीखे, कुछ भी, आप चाहते हैं, less than equals 11 दीखे, समझ रहे हैं, तो यह आपका logical operator आप यूज कर सकते हैं, आप चाहते हैं कि वैसे को दिखाओ जिसका roll exact 11 है, कोई भी record नहीं है, ठीक है, आप चाहते हैं कि जिसका roll नहीं पराबर 11 के, तो नहीं पराबर 11 के, जितना है सब आगे, 11 को छोड़ के सब आगे, तो यह जो greater than, less than, equal to, not equal to, greater than, equal to, less than, equal to type logical operator है, यह सिर्फ और सिर्फ निमेरिक कॉलम के साथ लगेगा, देखिए इसका एक और चीज़, select as to from students, where all, between 1 and 10, between में, जो lower value आपने 1 दिया, वो भी आ जाएगा, और जो upper value आपने 10 दिया, वो भी आ जाएगा, देख लिए, between 1 and 10, आप ऐसी लिख सकते हैं, roll not between, 1 and 10, यह भी आपका भगी काम कर रहा है, मतलब not between, इसमें 1 and 10 हटा के, तो जो एक से कम है, और 10 से अधिक है, वो दिखा, ओके, फिर मैंने क्या किया, clear screen मैं कर दे रहा हूँ, अब आप आईए originality पर, select आप करते है, select asterick का क्या मतलब होता है, asterick means all columns, जो भी column है, तीन column है, तीनों दिख रहा है, अगर चार होगा, चारों दिखेगा, पांच होगा आप पांचों दिखेगा, select roll from students, तो column चाहे जितना भी है, उससे मतलम नहीं है, सिर्फ रॉल दिखेगा, इसी तरह से अगर आप select name दे देते हैं, तो सिर्फ name दिखेगा, और अगर आप यहाँ पर address देते हैं, तो सिर्फ address दिखेगा, ठीक है, अब आप select roll, name, address देते हैं, from students, अब आपने सभी columns का नाम दे दिया, तो यहाँ पर question उठ़ेगा, कि sir, roll name, address हमने क्यों दिया, वहाँ पर to ask दे के काम चल सकता था, हाँ, बिल्कुल, चल सकता था, लेकिन यह जो command है, यह क्यों है, देखिए, आपको सिर्फ roll name डिस्प्ले करना है, यह इसलिए है, आपको रॉल और address डिस्प्ले करना है, यह इसलिए भी है, आपको पहले address, और तब जाकर के name, देखिए, default order से अलग हटके, करना है, यह इसलिए भी है, आपको पहले address, और उसके बाद roll देना है, यह इसलिए भी है, और आपको पहले, इसलिए भी है, मतलब यह बता रहा हूँ कि कितना सारा variations है, commands का, यह बहुत important चीज़ है, इसको बहुत ध्यान से समझना है, अभी आप लिखते है, select asterisk from students, देखिए, आपके सामने जो record आ रहा है, वो ऐसा कुछ आ रहा है, वो ऐसा कुछ आ रहा है, वन से लेके ऐसा, आप यहाँ लिखते है, select asterisk from students, order by roll, ascending order में दिख रहा है, हाला कि मैंने डाला भी data record ascending order में था, इसलिए कोई फरक नहीं पढ़ रहा है, लेकिन अगर आप यहीं पर descending लगा देते हैं, यहाँज़ आप तो आप पाएँगे, कि देखे, descending order में आ रहा है, जहाँ नल को उपर रखा गया है, यह यह, roll के उपर descending में, 34 तब 23, तब 18, तब 17, ऐसे करते हैं, आप यह command को कहीं भी उनस कर सकते हैं, जैसे order by roll अगर आप एस्सी लगा देते हैं एस्सी चाहते हैं आप और ही चाहते हैं और यही चीज़ आप एड्रेस के साथ भी कर सकते हैं, address में आप लगा देते हैं ascending order और आप address में ही आप लगा सकते हैं descending order ठीक है, तो ये इस तरह से आपने आज सीखा कौन-कौन सा command, आज आपने सिर्फ select command का गरेशन सीखा कि कैसे आपको select command को इस्तेमाल करना है, जैसे यसे वीडियो आगे आती जाएगी मैं और भी commands बताता जाओंगा, आज आप लोग पहले इतना अच्छे से लैब करने इसका, अगला वीडियो फिर मैं कल अपलोड करूँगा, और जिन लोगों ने इसके पहले वाला वीडियो न जाए, Excel हो, Tally हो, Java हो, C हो, C++ हो, Computer Fundamentals हो, वहाँ पे मैंने lecture जो है, वो जो भी वीडियो है, वो lecture wise मैंने order में डाला है, तो वो देख ले, और order wise ही देख ले, तो अगला वीडियो फिर, कल मैं post करूँगा, और आप लोग description से आप लोगों को सारा वीडियो का link मिल जाएगा और जो भी लोग वीडियो देखें, प्लीज comment जुरू करें, जो suggestion हो, सुझाओ हो, वो दे, thanks, thanks a lot. झाला है, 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 झाला